तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है हमारी वॉशिंग मशीन में सबसे ज़्यादा आने वाली प्रॉब्लम है, ठीक है। आज मैं इसका फुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताने वाला हूँ, तीन स्टेप में बताऊंगा। अगर तीनों स्टेप आपने लास्ट तक देख लिए तो दोस्तों आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व होने वाली है, ठीक है। सबसे पहली जो प्रॉब्लम है वो होती है दोस्तों कपड़े का डिफरेंस करना, ठीक है। ये देखिए, ये हमारी जो इस प्रकार से चल रही थी, अब हमने इसका कपड़ा क्या करा, ये नंबर वन प्रॉब्लम है हमारी। बाकी आपको इसको हमने कपड़ों को झाड़ा और इसको जैसे ही चलाएंगे तो देखिए हमारा जो स्पिन ड्रायर है वो अच्छी तरीके से काम करेगा, ठीक है। अगर इस प्रकार से अगर आपका काम कर गया तो, तो ठीक है। फिर चलेंगे हम नंबर दो में, ठीक है। नंबर दो जो दोस्तों प्रॉब्लम होती है वो क्या होता है, देखिए नंबर दो में हमने पूरी वॉशिंग मशीन खोल कर रखी हुई है। नंबर दो की जो प्रॉब्लम होती है वो होती है पुली का डिफरेंस होना, ठीक है। देखिए मैं सोल्यूशन आप लोगों को बताऊंगा। देखिए अगर इस प्रकार से आप लोगों की पुली घूम रही है और चारों तरफ को डिगमगा कर चल रही है, देखिए अगर यहाँ पर हमारी पुली डिगमगाएगी तो ऊपर का जो ड्रायर है वो हमारा बहुत ही डिगमगाएगा और खाली भी यही काम खटापट खटापट खाली करेगा, ठीक है, डम डम से करेगा। तो आप उस कंडीशन में अपनी पुली को बदल दीजिए अगर वो खाली मशीन भी धड़ाधड़ कर रही है, ठीक है। अगर तीसरी जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो होती है हमारे जो पैर होते हैं वॉशिंग मशीन के, हमारे पैर होते हैं, अगर वो कहीं से गल जाएं या फिर टूट जाएं या उनका रबड़ का जो ऊपर का काला काला चढ़ा हुआ होता है वो ख़राब हो जाए, ठीक है, तो भी हमारी वॉशिंग मशीन कभी भी नहीं चल पाएगी। उसका डिफरेंस हमारे पैर ही करते हैं और ये सारी चीज़ें वही होती हैं। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।